गठबंधन में, और मुझे उम्मीद है कि चुनाव चिन्ह लोकदल का ही होगा और प्रत्याशी दमदार होगा।
उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस में समाजवादी पार्टी के साथ आठ सीट जीतने वाली राष्ट्रीय लोकदल ने अब विधानसभा उपचुनाव में भी उतरने की तैयारी कर ली है। राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष जयंत सिंह चौधरी ने मुजफ्फरनगर की खतौली सीट से अपनी ही पार्टी का प्रत्याशी उतारने की घोषणा कर दी। जयंत सिंह चौधरी ने खतौली से विधायक भाजपा के विक्रम सिंह सैनी की विधानसभा रद्द करने की मांग की थी। सैनी को दो हज़ार तेरह के मुजफ्फरनगर दंगे में सजा मिलने पर उनकी विधानसभा जाने के बाद से खतौली सीट खाली है। इस सीट पर पाँच दिसंबर को विधानसभा का उपचुनाव होगा। बागपत में एक वॉलीबॉल प्रतियोगिता का उद्घाटन करने आए जयंत सिंह चौधरी ने एक कार्यक्रम में मंगलवार को बड़ा बयान दिया। jayant chaudhary ने कहा कि उनकी पार्टी यानी राष्ट्रीय लोकदल खतौली विधानसभा के उपचुनाव में अपना प्रत्याशी उतारेगी। इनकी पार्टी का प्रत्याशी पार्टी के सिंबल पर ही चुनाव लड़ेगा।
चौधरी साहब, खतौली में जो है उपचुनाव घोषित हो गया है, प्रत्याशी आपका रहेगा या समाजवादी का रहेगा?
देखिए, लोकदल पिछली बार भी लड़ा था गठबंधन में और मुझे उम्मीद है कि चुनाव चिन्ह लोकदल का ही होगा और प्रत्याशी दमदार होगा। हमारी तैयारी पहले से चल रही थी। जब लोग मना कर रहे थे कि नहीं नहीं चुनाव नहीं होगा, नहीं नहीं, लोग जो कानून है, स्थापित कानून है, उसको स्वीकार नहीं रहे थे, लेकिन देर सवेर ये साबित हो गया देश में नियम कायदे कानून है, संविधान है, वो ही लागू है और उसी के दायरे में सबको रहना है। अब दोबारा मौका मिलेगा खतौली की जनता को। मुझे पूरी उम्मीद है कि एक अच्छा पॉजिटिव सोच वाले व्यक्ति को लोग वहां जिताकर भेजें।
जयंत ने आगे कहा कि समाजवादी पार्टी मैनपुरी लोकसभा उपचुनाव और रामपुर सदर में विधानसभा का उपचुनाव लड़ेगी। मैनपुरी और रामपुर में प्रत्याशी समाजवादी पार्टी के सिंबल पर ही मैदान में उतरेंगे और हम उन्हें अपना पूरा समर्थन देंगे।
मैनपुरी रामपुर जो उपचुनाव वो भी साथ लड़ेंगे?
बिल्कुल साथ है, सहयोग रहेगा। लोकदल के जो वहाँ वर्कर हैं वो सहयोग करेंगे, उम्मीदवार वहाँ समाजवादी के होंगे, जी।
दोनों सीट पर समाजवादी उम्मीदवार रहेंगे। चौधरी साहब,
जयंत ने सरकार पर करारा हमला बोलते हुए कहा कि सरकार महंगाई, अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने पर चर्चा न करके चीतों पर सस्ती चर्चा करने में ज्यादा खुश है।
ऐसे लोग तरसते हैं, सरकार विदेश से चीते ला रही है, उस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
क्योंकि चीतों पे सस्ती चर्चा हो सकती है तो महंगाई पे चर्चा क्यों करें? तो सस्ती चर्चा से बचें, महंगाई से बचें और जो अर्थव्यवस्था से जुड़े गंभीर विषय हैं उन पे आप लोग भी मीडिया में चर्चा करें ताकि दबाव बने सरकार पर।
Thank you.
आपको बता दें, इससे पहले मुजफ्फरनगर के कवाल कांड में दोषी मिलने पर भाजपा विधायक विक्रम सिंह सैनी की सदस्यता समाप्त कर दी गई है। इनको दो साल की कैद की सजा सुनाई गई है। विक्रम सिंह सैनी फिलहाल जमानत पर बाहर हैं। उन्होंने सजा के खिलाफ एक याचिका इलाहाबाद हाई कोर्ट में दाखिल कर रखी है।